गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बेटा आज वीकेंड है, यानी कि सैटरडे है, तो हम लोग आज करेंगे योग। योग से हमारे क्या फ़ायदे होते हैं आप सभी को पता है कि योग करने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है और हमारी त्वचा यानी कि हमारी स्किन चमकती है, यानी कि शाइन बढ़ जाती है और हमारा इम्यूनिटी पावर मजबूत होता है। तो बेटा आइए हम शुरू करते हैं योग। तो सबसे पहले हम जो करेंगे वो हमारा योग है पद्मासन। पद्मासन में पद्मासन में हम क्या करते हैं, पहले राइट पैर को उठा करके, राइट लेग को उठा करके लेफ़्ट पे और लेफ़्ट लेग को उठा करके राइट लेग पे रखते हैं। आप देख रहे हैं बेटा, इस तरीके से आ, करके और अपने हाथों को ऐसे उंगलियों के साथ कर लेंगे। इसे कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों?
अराल मुद्रा।
अराल मुद्रा। पद्मासन कर की मुद्रा में आप हाथों को जब इस इस मूवमेंट में लाते हैं तो इसे बोलते हैं अराल मुद्रा, यानी कि हाथों की उंगलियों को मोड़ करके और बॉडी स्ट्रेट करके आप सीधे पद्मासन की मुद्रा में बैठ जाएंगे। बेटा आपको मैं बता दूं कि इससे होने वाले फ़ायदे क्या हैं। पद्मासन से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और लेकिन कुछ जो मेन फ़ायदे हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। आपका एनर्जी लेवल बढ़ता है, पैर का रक्त संचार कम हो जाता है और अतिरिक्त रक्त जो है हमारे अन्य शरीर के अंगों में संचारित होने लगता है। हमारी छाती यानी कि चेस्ट और मजबूत हो जाता है और हमारे पैर भी मजबूत बनते हैं। सकारात्मकता यानी कि सकारात्मकता यानी कि पॉजिटिविटी हमारी बढ़ती है। ध्यान एकाग्र करने से करने में भी ये हेल्प करती है ये मुद्रा आपकी। आप देख रहे हैं बेटा, इनका बॉडी पोस्चर एकदम सीधा है और इससे क्या होता है, हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड है यानी कि हमारी बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, वो भी मजबूत होती है। आपके गले में जो लिखते और पढ़ते समय दर्द होने लगता है झुकने से, वो भी नहीं होता है। अब एक और आसन हम लोग करेंगे जिसे कहते हैं अनुलोम विलोम। तो बेटा हम शुरू करते हैं अनुलोम विलोम। सबसे पहले एक तरफ की नाक को दबाएंगे और दूसरी नाक से गहरी सांस खींचेंगे और उसके बाद फिर उसको धीरे से दूसरी नाक से छोड़ेंगे, बाहर निकालेंगे उस सांस को जो हमने ली थी। और उसके बाद फिर वहीं से दूसरी तरफ से बाहर से सांस अंदर की तरफ खींचेंगे और फिर उसे धीरे से छोड़ेंगे, यानी कि बाहर निकालेंगे। और ऐसा आप शुरुआती दौर में 10 से 11 बार या पाँच से छः बार जैसा आपको लगे आप स्टार्ट करिए, शुरू करिए और उसके बाद धीरे धीरे आप इसको बढ़ा सकते हैं। तो आइए बेटा आपको बताते हैं इनसे होने वाले फ़ायदे। अनुलोम विलोम से आपका हीमोग्लोबिन बढ़ता है, लीवर और किडनी फंक्शन अच्छा हो जाता है, आँखों पर चश्मा नहीं चढ़ता है और पेट संबंधी कई सारे रोगों से आपको मुक्ति मिलती है। तो इस तरीके से बेटा हम योग की शुरुआत करेंगे और प्रतिदिन हम एक्सरसाइज करेंगे जिससे हमें हमारी बॉडी, हमारी इम्यूनिटी पावर सब कुछ मजबूत रहे। Thank you बेटा।